Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज के क्वेश्चंस पीसीएस प्री 2013 के वो क्वेश्चंस हैं जो indian_history और nationalmovement से रिलेट करते हैं। आपको मैं आगामी कम से कम 10 से 15 दिन लगातार यही क्वेश्चंस डिफरेंट डिफरेंट ईयर के कराऊंगा। आपको खुद फीलिंग आएगी कि अब तक लेक्चरर में और एई में जो भी हिस्ट्री और nationalmovement से क्वेश्चन पूछे गए हैं पीसीएस प्री के प्रीवियस ईयर के ही हैं। बस उसमें होता क्या है कि जो ऑप्शन यहाँ पे चार हैं वहाँ पे हो सकता है वो ऑप्शन दो हों और दो अलग ऑप्शन दे दिए जाएं। भाषाई तौर पे यहाँ पे एक्टिव वॉइस में कोई बात लिखी है, वहाँ पे पैसिव वॉइस में कोई बात पूछ दी जाए, लेकिन टेक्निकल तौर पर जो भी मैटर इसमें है, कंटेंट है, उससे बाहर कुछ नहीं पूछा जाता है। आप सिर्फ 2013 का पेपर देखिए, उतने से ही आपको पता लग जाएगा कि इसी में से क्वेश्चन तो उत्तराखंड तक में पूछे गए हैं। देखिए शुरू करते हैं। Who among the following was not an Alvar sant? Alvar sant निम्न में से कौन सा नहीं है? पोगई, पुदम, त्रिज्ञान, तिरुमंगई। तिरुज्ञान जो है ये न्या न्यानार जो पद्धति है, जैसे संत अलवर संत होते हैं ऐसे एक न्यान्यार संत होते हैं। अलवर संत के जो प्रमुख देवता होते हैं वो विष्णु होते हैं, न्यान्यार संत के प्रमुख देवता जो होते हैं वो शिव होते हैं। तो तिरुज्ञान जो है वो न्यान्यार संत की पद्धति से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है, who among the following was the last to be initiated in his religion by Gautam Buddha? Gautam Buddha से का जो बौद्ध धर्म था उससे सबसे अंत में उनका शिष्य कौन बना था? तो इसके पीछे एक कहानी है कि जो सुभद्रा था वो थोड़ा क्यूरियस था। आनंद सबसे पहले गौतम बुद्ध के अंतिम शिष्य हुआ करते थे। सुभद्रा आनंद के पास रिक्वेस्ट करता है कि हमें गौतम बुद्ध से कुछ पूछना है। आनंद अलाउ नहीं करता है और ये बहस गौतम बुद्ध सुन लेते हैं। फिर वो सुभद्र को बुलाते हैं। सुभद्र पूछता है कि बाकी लोग जो टीचिंग देते हैं उसको मैं क्यों ना फॉलो करूं, आपको क्यों फॉलो करूं? तो उसमें फिर गौतम बुद्ध उन्हें समझाते हैं। इस प्रकार से सुभद्रा उनके लास्ट डिसिपल माने जाते हैं। सीता मौर्य काल में सीता का अर्थ होता था रिवेन्यू लिया जाता था क्राउन लैंड के पे, जमीन पे, अधिकृत जमीन पे रिवेन्यू वसूली की जाती थी, उसको सीता कहा जाता था मौर्य काल में। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है दारुल सफ़ा फिरोज तुगलक ने जो इस्टेब्लिश की वो क्या, किसे बोला जाता था दारुल सफ़ा? तो जो फ्री हॉस्पिटल्स थे उनका दूसरा नाम दारुल सफ़ा था। Who was the medieval king responsible for introducing the silver coin called tank? Uttar Bharat में जो सिक्के चलाए गए थे चांदी को, जिसको टंक बोला जाता था, किसके काल में था? तो इल्तुतमिश के काल में था। Which among the following is not correctly match? Reimposition of जजिया कर का दोबारा दोबारा कर लगाना शुरू किया फर्रुखसियार, कैप्चर ऑफ मछलीपट्टनम का अधिकृत कर लिया Forde, prohibition of sati act को खत्म किया Lord William Bentinck, suppression of slavery ये UPPSC में पूछा गया था कि स्लेवरी कब था। अब अगर इसका आंसर आप देखें तो यही होगा, सप्रेशन ऑफ स्लेवरी मेलकॉन नहीं है। सप्रेशन ऑफ स्लेवरी में लॉर्ड एलेनबरो के समय हुआ था 1843 में, और जबकि सती प्रथा का अंत 1829 में हुआ था। तो जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 1843 में कौन सी चीज़ खत्म हुई थी? तो अगर आपने ये क्वेश्चन वहाँ यहाँ ट्राई करके पहले गए होते तो सप्रेशन ऑफ स्लेवरी जब इसमें करेक्ट ऑप्शन होता तो अगर बुक के थ्रू रिफर करते तो उसमें भी मिल जाता कि सप्रेशन ऑफ स्लेवरी का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। तो जाहिर सी बात है थोड़ा बहुत ध्यान तो सन पे चला ही जाता है।
खैर फिलहाल हमने इस क्वेश्चन का correct option suppression of slavery है। लॉर्ड एलन बारो के समय 1843 में एक्ट आया था जिसके तहत इसको स्लेवरी प्रथा को खत्म किया गया था, दासता प्रथा को खत्म किया गया था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन लास्ट पार्ट होगा, मैलकॉम नहीं होगा, एलन बारो होगा, लॉर्ड एलन बारो। आगे बढ़ते हैं। Earliest occurrence of mantra famous as Gayatri mantra किसमें है? ऋग्वेद में पाया जाता है। दक्षिणामूर्ति जो शिवा का रूप है वो क्या है, मतलब किस फॉर्म में डिपिक्ट करता है? तो दक्षिणामूर्ति का अगर वैसे अर्थ समझिए तो Dakshinamurti is related to basically kindness. वैसे तो दक्षिण की तरफ मुख है वो तो दक्षिणामूर्ति हो गई। अगर दूसरे अर्थों में जाए, हिंदी साहित्य की ब-, बहुआयामी अर्थों में जाए तो उसका अर्थ ये भी होता है कि काइंडनेस पर्सन को दक्षिणामूर्ति से संबद्ध किया जाता है। बाकी अगर शिवा की ये क्या डिपिक्ट करती है तो ये एक आदि गुरु के रूप में थे, यानी टीचर के रूप में थे। चाइनीज राइटर्स इंडिया को यिंतु लिखा करते थे, चाइनीज राइटर्स इंडिया को यिंतु के रूप में रिप्रेजेंट करते थे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी पार्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। Who translated Ramayana into Persian in accordance with Akbar की इच्छा थी कि रामायण को पर्सियन में किया जाए, तो ये काम किया था अब्दुल कादिर बदौनी ने, अब्दुल कादिर बदौनी ने किया था। चार लोग दिए गए हैं जो मुगल एम्परर जहांगीर के विरुद्ध खड़े हुए थे, उनका उन निम्न में कौन है? तो खुर्रम, महाबत खान और खुसरो ने मिलके मुगल एम्परर जहांगीर के खिलाफ षड्यंत्र रचा था जहांगीर को कुर्सी से गिराने के लिए या कुर्सी से हटाने के लिए। तो करेक्ट ऑप्शन डी पार्ट होगा, खुर्रम, महाबत खान और Khusro. Who among the following was the envoy of the British King James one at Jahangir court? देखो जहांगीर कोर्ट में सबसे पहला इंग्लिश ट्रेवलर कौन था ये पूछा गया था। अगर ये क्वेश्चन आपने पढ़ा होता तो शायद मे बी कि वो आप वहाँ सही आंसर कर पाते। इन्वो का अर्थ होता है दूत और अम्बेसडर का अर्थ होता है राजदूत। तो राजदूत थोड़ा बड़ा होता है, दूत थोड़ा छोटा होता है। ब्रिटिश किंग्स जेम्स फर्स्ट का ही दूत था विलियम हाकिंस, और Britain, British king James first का ही राजदूत था आपका थॉमस रो। हाकिंस जो आया था ये 1608 में आया था अगस्त में, और जो आपका रो थॉमस रो था वो 1615 में आया था। तो जो पूछा गया था क्वेश्चन, शायद संभवतः मैंने जो जनरल स्टडी का सोल्यूशन था उसमें ये बताया था कि इसको लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन है। तो अगर पहले इंग्लिश ट्रेवलर की बात की जाए तो विलियम हाकिंस होगा, अगर फर्स्ट इंग्लिश एम्बेसडर की बात की जाए तो थॉमस रो होगा। जहां तक क्वेश्चन की बात करो तो शायद फर्स्ट इंग्लिश ट्रेवलर कहा था, तो करेक्ट ऑप्शन उसमें विलियम हाकिंस होना चाहिए, because it came in 1608, 1608 में आया था, जबकि Thomas Roe as an ambassador 1615 में आया था। तो यहाँ पे अगर करेक्ट ऑप्शन पूछा जाए कि दूत के रूप में कौन आया था तो विलियम हाकिंस आया था। 19 का सी करेक्ट ऑप्शन है। 2013 से हमने आपके तीन क्वेश्चंस को यहाँ कनेक्ट किया है। ये आपको समझने वाली चीज़ है कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि PCS pre is more important than other books, कितने भी क्वेश्चंस आप लगा लो ये सब कवर कर देगा। हम आपको 2013 नहीं, 2012, 11, 10, जितने मैक्सिमम नंबर ऑफ पेपर्स करा पाएंगे उतने कराएंगे। कोशिश करेंगे डेली बेसिस पे इतने क्वेश्चंस लाएं, अगर डेली नहीं आ सकते तो अल्टरनेट बेसिस पे तो कन्फर्म आए। रिवीजन भी होता रहेगा, क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस भी बदलता रहेगा और एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि वहाँ 4 से 5 क्वेश्चन तो हर हाल में हम कंप्लीट कर लेंगे। अभी जब ये एंड होगा आपको खुद फील होगा कि अगर ऐसे ही क्वेश्चन 6-7 और वीडियो मिल गए तो कितना अच्छा कवरअप हो जाएगा। खैर, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन ए पार्ट होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मैच लिस्ट फॉलोइंग मैच करनी है। इधर लोगों के नाम दिए हैं, इधर बुक्स दिए हैं, आपको मिलाना है। लेडी कैथरीन मायो ने मदर इंडिया लिखी है, Larry Collins and Dominique Lapierre ने फ्रीडम एट मिडनाइट लिखी है, राम मनोहर लोहिया ने guilty man of India's partition लिखी है, जबकि जवाहरलाल नेहरू की फेमस बुक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। अगर इस तरीके से मिलान करेंगे तो आपका करेक्ट ऑप्शन ए पार्ट आएगा। Again repeating, Lady Catherine Mayo has written Mother, Mother India, Ram Manohar Lohia has written Guilty Man of India's Partition, Jawaharlal Nehru has written Discovery of India, and Larry Collins and Dominique Lapierre has written as Freedom at Midnight. So correct option will be A part. Let's move further. By whom the Quit India resolution was moved in the Bombay session of Congress? 1942 में बॉम्बे अधिवेशन में क्विट इंडिया भारत छोड़ो एक <coughs> प्रस्ताव पारित किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। लाहौर सेशन जो मुस्लिम लीग 1944 का था किसके द्वारा अध्यक्षता की गई थी? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा। ये दोनों क्वेश्चन अपने आप में महत्वपूर्ण है और याद रखने लायक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है तिनकतिया सिस्टम चंपारण में क्या अर्थ रखता था? Cultivation of indigo on three by twenty area of land, cultivation of indigo on three by nineteen area of land. तो cultivation of indigo on three by twenty area of land Tinkatiya system से संबंधित है। In which of the following sessions of Indian National Congress Mahatma Gandhi said Gandhi may die but Gandhians will remain forever. Karachi session 1931 में ये बात महात्मा गांधी ने कही थी। कराची सेशन 1931 में कि गांधी मर सकते हैं लेकिन गांधित्व तो नहीं मरेगा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है किसने कहा था Tilak is the father of Indian unrest? तो वी चिरोल, वैलेंटाइन चिरोल ने कहा था कि तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं, वैलेंटाइन चिरोल ने कहा था। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये एज it is उठ के आते हैं क्वेश्चन। माउंटबेटन प्लान क्या है? माउंटबेटन प्लान यही था कि भारत पाकिस्तान अलग कर दिए जाएं, तो पार्टीशन ऑफ the country है माउंटबेटन प्लान से संबंधित। अगला प्रश्न है after the formation of ministries in the provinces in 1937 Congress rule lasted for. 1937 में जब मिनिस्ट्रीज का फॉर्मेशन हो गया प्रोविजंस में, प्रोविंसेज में, प्रांतों में, तो उसके बाद कांग्रेस सरकार सिर्फ 28 महीनों के लिए रुकी थी या रही थी। तो करेक्ट ऑप्शन 28 मंथ्स होगा। डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी से संबंधित हैं बाल गंगाधर तिलक। पूछा गया है who was associated with the formation of the Deccan Educational Society, तो बाल गंगाधर तिलक डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी से संबंधित है। इनमें से कौन प्लीडेड मतलब वकालत की from the side of Indian National Army officers in their Red Fort trial. तो पहले ये पता होना चाहिए कि रेड फोर्ट ट्रायल क्या है। रेड फोर्ट ट्रायल वो है कि द्वितीय विश्व युद्ध में कुछ ऑफिसर्स के ऊपर मर्डर, और रेप, इन सब की चीज़ें लगी हुई थी, टॉर्चर करने की चीज़ें लगी थी। उसमें कुछ इंडियन ऑफिसर्स भी थे, कुछ ब्रिटिश मूल के इंडियन ऑफिसर्स थे, ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर्स थे। उन ऑफिसर्स में जो ऑफिसर्स ब्रिटिश आर्मी को छोड़ के इंडियन नेशनल आर्मी में वापस आ गए थे, यानी अराउंड 1945 टू 1946 के बीच की बात है, उनकी तरफदारी करने के लिए वकील कौन नियुक्त हुआ था? तो सर टीबी सप्रू हुए थे। हम तो आपको कहेंगे कि पढ़ाई लिखाई से इतर जाके रेड फोर्ट ट्रायल को बहुत गंभीरता से देखिए कि पहले क्या-क्या होता रहा है भारतीय लोगों के साथ, जो बड़े गर्व से कहते थे हम इंडियन नेशनल आर्मी में, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया, किया ब्रिटिश वालों ने गलत, और कोर्ट मार्शल उन पे लगा दिया गया। उनकी तरफदारी के लिए टीबी सप्रू आगे आए, फिर भी उनमें से कुछ लोगों को सजा मिली। ये तमाम बातें हैं। खैर, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है कि इंडियन नेशनल आर्मी की तरफ से वकालत किसने की थी, तो टीबी सप्रू ने की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस आपके सामने हमने रखे, जिसमें part history plus national movement था। History plus national movement portion से ईयर ऑफ पीसीएस 2013 को हमने आपके सामने रखा। कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में 2014 या 2015 या 2011 का कोई ऐसा पेपर जिसमें से क्वेश्चंस क्रम वाइज इंपॉर्टेंट हो आपके सामने रखेंगे, और कोशिश करेंगे इस सीरीज को कम से कम 6-7 वीडियो में कन्वर्ट करें। अपनी तरफ से अपनी तैयारी अच्छी रखिए and all the best. Thanks for watching.